नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल आरुषि की रसोई में। आज हम आपके साथ बढ़िया सा kitchen tips शेयर करने वाले हैं। हमें आशा है कि आपको बेहद पसंद आने वाली है। अधिकतर क्या होता है कि हम सभी के घरों में चीनी मिट्टी के कप हुआ करते हैं। इन्हें थोड़ा सा असावधानी हो जाती है तो तुरंत टूट जाते हैं। इनको सिक्योर करने के लिए आज बढ़िया अधिकतर सभी के घरों में पानी की बोतलें होती हैं, जो ठंडा वगैरह, माजा, पेप्सी की बोतलें होती हैं, उन्हें हम कबाड़ में फेंक देते हैं। आज हम बढ़िया सा कबाड़ से जुगाड़ बनाते हैं। हमने पहले पानी की बोतल लिया है। पानी की बोतल में इसके ऊपरी हिस्से से थोड़ा सा निशान लगाकर पतली पट्टी के शेप में बना लेते हैं। बिल्कुल ऐसे ही आपको करना है। अब हम इसे चक्कू से कट करके कैंची से अलग कर देते हैं इस पार्ट को। सेम प्रोसेस आपको भी करनी है। अब इन कपों को ऐसे बिल्कुल सेम प्रोसेस करनी है आपको। ऐसे हम लगा देते हैं। और kitchen में काफ़ी जगह की आवश्यकता होती है तो हम इस थोड़े से जगह में इन कफ़ों को रख सकते हैं। लगी ना बढ़िया सा कबाड़ से जुगाड़ आपको बढ़िया सा टिप्स। दूसरी टिप्स हम बताते हैं, जब बर्तन मांजते हैं तो बर्तन मांजने वाला जो जूना होता है साबुन के ऊपर रख देते हैं। ये गीला होने के कारण साबुन हमारा काफ़ी गल जाता है। इसके लिए हम आपको बढ़िया सा टिप अगर हम इसको बाहर रख देते हैं तो ये काफ़ी सिंक को गंदा कर देता है। हमने एक बोतल लिया है, बोतल को हम बीचों बीच से कट कर लेते हैं। बोतल को काटने के बाद में हम कैंची से इसे बराबर अच्छे से सेट कर लेते हैं। सेट करके जो छोटा वाला हिस्सा है ढक्कन खोल कर हम इसमें डाल देते हैं और इसके ऊपर हम जूना को रख देते हैं। जो जूना की गंदगी है इस बोतल में चली जाएगी। जब हमें बर्तन मांजना होगा तो हम इसे फेंक दे देंगे। और जिस बर्तन में हम साबुन रखते हैं, साबुन भी हमारा गलेगा नहीं, सेफ्टी रखेगा, इसे हम साइड में रख देते हैं। साबुन भी हमारा गलने से बच जाएगा। अगर जूना को बाहर रख देते तो सिंक को गंदा कर देता, सिंक गंदा होने से बच जाएगा। तीसरी टिप्स हमारी तागे को लेकर है। तागा जब हम कभी सिलाई वगैरह करते हैं तो ता, तागा काफ़ी फैल जाता है और इधर उलझ जाता है तो काफ़ी तागा बर्बाद हो जाता है। जो हमने कट लगाया है इसके ऊपरी हिस्से में उसी में अंदर से डालकर उसको हम दबा देते हैं। बिल्कुल ऐसे ही आपको करना है। तो कभी बर्बाद नहीं होगा, अच्छे से सिक्योर रहेगा। दोस्तों हमारी टिप्स कैसे लगी? अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें।